अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के टेंथ क्लास के उर्दू का लास्ट वीडियो है, आखिरी वीडियो, क्योंकि आप लोगों के दरख्शा का बुक जो है उसका लास्ट चैप्टर 38 चैप्टर पढ़ना है हम लोगों को, उसके बाद से आप लोगों का दरख्शा का बुक कंप्लीट। ठीक, तो लास्ट चैप्टर 38 चैप्टर जो है ये एक गीत है। ठीक, देखिए अंत भी जो है ना गीत के साथ, खुशी के साथ किया जा रहा है। ठीक, और बोला भी जाता है कि शुरुआत कैसा भी हो अंत भला तो सब भला, तो अंत अच्छे से कीजिए। ठीक है, और आज आप लोग का तो दरख्शा का बुक कंप्लीट हो ही जाएगा। उसके बाद से मैं देखूंगी रोशनी बुक बहुत जल्द स्टार्ट किया जाएगा। और टेंथ क्लास का हिंदी तो आप लोगों को चल, आप लोग का चल ही रहा है, और हिंदी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ और वो भी लगभग ख़त्म होने के कगार पर है। तो रोशनी ये तो कंप्लीट हो जाएगा आज। अब बचा रोशनी बुक, तो उसको भी मैं बहुत जल्द स्टार्ट करूँगी और कोशिश करूँगी कि उसको भी पूरी तरीके से कंप्लीट करा दूँ, क्योंकि क्वेश्चन तो दोनों में से पूछता है, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आप लोग के दरख्शा के बुक से पूछता है। तो आज आप लोग का दरख्शा का बुक तो कंप्लीट हो ही गया है। तो चैप्टर वन से लेकर मैं आप लोग को जितना भी चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ आज तो कंप्लीट हो ही जाएगा पूरा बुक। तो चैप्टर वन से लेकर टोटल जितना भी चैप्टर है थर्टी एट चैप्टर तक आप लोग का पूरा का पूरा सभी चैप्टर पर कमांड रहना चाहिए। जितना भी सभी चैप्टर में मैं इंपॉर्टेंट बात बताई हूँ, हर चीज़ जो कुछ भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ वो सारा चीज़ याद रहना चाहिए। ठीक है, अगर अभी तक आप चैप्टर एट थर्टी एट तक देख रहे हैं और पूरा आप लोग सीक्वेंस में चैप्टर वन से देखते आ रहे हैं वीडियो और पढ़ते आ रहे हैं, तो फिर से आप लोग दोबारा चैप्टर वन से देखिएगा ताकि आप लोगों का रिवाइज़ हो जाए। और हर चीज़, हर चैप्टर का जो भी क्वेश्चन है और जो भी उसमें कहानी, गज़ल वगैरह है, जो भी उसमें आप बोल सकते हैं मरसिया है, जो भी नज़्म है, वो सारा चीज़ आप लोगों के माइंड में दोबारा रिवाइज़ हो जाए और फिर से रिफ़्रेश होकर आप लोगों के माइंड में। देखिए हर चीज़ जो भी आप याद करते हैं, आप लोग लॉन्ग टाइम याद रखने का एक ही फंडा है कि आप एक हफ्ते पर उसको रिवाइज़ मारते रहिए। ठीक है, तो चैप्टर वन से आप जो कुछ भी पढ़े हैं उर्दू में उसको रिवाइज़ मारते रहिएगा। अगर रिवाइज़ नहीं मारेंगे ना तो आप भूल जाएंगे जो कुछ भी पढ़े हैं। ठीक, तो रिवाइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक हफ्ते पर आप लोग रिवाइज़ कीजिए हर संडे को। ठीक, तो चलिए हम लोग फटाफट इस चैप्टर को कंप्लीट कर देते हैं। आ, इस चैप्टर के जो लेखक हैं, सबसे पहले हम मुसन्निफ़, वो है salam machhli shahri। तो इनके बारे में कुछ डिटेल हम लोग समझेंगे, फिर मैं आप लोग को गीत ये चैप्टर जो है ना पढ़कर उसका अर्थ समझाऊंगी और बहुत ही अच्छे तरीके से चैप्टर कंप्लीट करने वाले। ठीक, तो देखिए salam machhli shahri का असल नाम, रियल नेम जो है वो है अब्दुल सलाम। याद रखिएगा, फेमस salam machhli shahri के नाम से हुए। क्यों? क्योंकि इनकी पैदाइश जो है ना एक जुलाई उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को यूपी के जौनपुर में हुई थी और मछली शहर में, याद रखिएगा मछली शहर में हुई थी, और इसीलिए इनका नाम था अब्दुल सलाम। सलाम और मछली शहर में पैदा हुए थे तो salam machhli shahri के नाम से मशहूर हो गए। ठीक, आगे बढ़िए, इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था अब्दुल रज़ाक, दादाजी का नाम था मोहम्मद इस्माइल।
और salammachhlishahri अभी छोटे थे, बच्चे थे, तभी से ये इनकी माली हालत अच्छी नहीं थी, यानी कि पैसों की कमी थी, तो ये बचपन से ही बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिए, मतलब टीचर का भी काम किए हैं। और उसके बाद से उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में तो ये पैदा हुए थे, जब ये मतलब मान लीजिए सत्ताईस उनतीस तीस उन्नीस सौ उनतीस तीस में इस, उस वक्त जो है ना क्रांति चल रही थी हमारे भारत को आज़ादी दिलाने की, तो उसमें भी ये salammachhlishahri उसमें भी एक तरह से भाग बनकर गए थे और हमारे भारत को आज़ाद दिलाने का इनका भी एक आप बोल सकते हैं रोल था। और उस वक्त जब इनकलाब जिंदाबाद का नारा लग रहा था तो इनकलाब के लिए ये गज़ नज़्म भी लिखे थे, कविता भी लिखे थे। ठीक है, आगे बढ़िए। उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी यानी कि तकरीबन चौदह साल की उम्र में ये पहली नज़्म लिखे जिसका नाम है नैरंग ख्याल। इनका पहला नज़्म, पहली कविता आप बोल सकते हैं, क्या नाम है, नैरंग ख्याल, चौदह साल की उम्र में लिखे थे। ठीक, और इनके गीतों के मजमूए यानी कि गीतों के किताब का भी नाम दिया गया है, जैसे कि पायल, बाजूबंद खुल जाए, तीन हीरे। ठीक, ये सब क्या है, गीत का किताब है। और उन्नीस सौ चौवालीस में इनका दूसरा मजमुआ, दूसरा किताब प्रकाशित हुआ नज़्म का, ठीक, जिसका नाम है वसाअतें। ठीक, और लास्ट में इनका इंतकाल की बात कर लें तो इनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को लाहौर में। ठीक, तो ये हो गया salammachhlishahri के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोग को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को इस चैप्टर को पढ़कर उसका अर्थ यानी कि उसका तशरीह कर देती हूँ। देखिए बहुत ही आसान है, आप लोग खुद से भी पढ़कर इसका इसका मतलब समझ सकते हैं, कुछ हार्ड नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोग को समझा दे रही हूँ। देखिए लिखे हैं salammachhlishahri कि जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं। यहाँ पर बोल रहे हैं जमुना नदी जो है उसकी लहरें उठती है और जब लहरें चलती है ना तो उससे आवाज़ निकलती है जो, तो ऐसा लगता है कि वो कुछ कह रही हैं, कुछ गा रही हैं और मतलब गाते गाते वो अपने सपनों की दुनिया में खो जा रही हैं और क्या जाने क्या कह जाती हैं आकाश के हस आकाश के हंसमुख तारों से, क्या जाने क्या सुन जाती हैं इस दुनिया के नज़ारों से। जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है क्या जाने ये जो लहरें हैं जमुना नदी की लहरें, ये क्या जाने क्या कह जाती है आकाश के हंसमुख तारों से। मतलब लहरें जो होती है ऊपर ऊपर ऊंचाई में जाकर फिर नीचे गिरती है, फिर ऊंचाई पर जाती है, फिर नीचे गिरती है, तो ऊपर जाती है तो पता नहीं ये आकाश के तारों से क्या कहना चाहती है और मतलब पता नहीं ये क्या सुन जाती है इस दुनिया के नज़ारों से। इस इस दुनिया में जो कुछ भी होता है उसको जमुना की लहरें जो है वो चुपचाप सुनती है और देखती है, लेकिन फिर भी कुछ कहती नहीं है। ऐसा लगता है कि आकाश के जो हंसमुख तारा है उससे कुछ कहना चाहती हूँ। और फिर जमुना की लहरी लहरें जो है उठती है, कुछ कहती है कुछ गाती है और आ, कुछ कहते गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। शीशे से भी नाजुक लहरों पर कितनी परछाई पड़ती है, जब ताजमहल कुछ कहता है मुमताज़ की सूरत हंसती है। जमुना की लहरें उठती है, कुछ कहती कुछ गाती है और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। इसका मतलब तो आप लोग समझ ही गए होंगे।
शीशे से भी नाजुक लहरों पर कितनी परछाइयाँ पड़ती है। देखिए जो जमुना की लहरें हैं, अगर उस पर आप लोग जाकर देख मतलब झांकेंगे ना उस नदी में, जमुना नदी में, तो आप लोगों की परछाई तो ऑब्वियसली बात है कि पड़ेगी। तो मतलब ये जो जमुना की लहरें हैं, जिस जिस चीज़ से, जिस चीज़ के नीचे से होकर गई है, उस उस चीज़ की परछाई इस जमुना की नदी पर पड़ी होगी, ठीक है। और उसके बाद से जब ये जमुना की लहरें जो है ताजमहल से होकर गुजरी, तो ताजमहल की भी परछाई जो है ना इस जमुना की लहर पर पड़ी। तो वही बोला जा रहा है कि जब ताजमहल की परछाई इस जमुना नदी पर पड़ी ना, तो ऐसा लग रहा था कि ताजमहल कुछ कह रहा हो। और उसे सुनकर मुमताज़, आप, आप लोग जानते हैं ना ताजमहल किसने बनवाया है, शाहजहाँ ने बनवाया था अपनी जो उनकी वाइफ थी मुमताज़, उनकी याद में। वही बोला जा रहा है कि ताजमहल की जब परछाई पड़ती है उस जमुना नदी पर, तो ताजमहल कुछ कहता है और उसे सुनकर जो है ना ऐसा लग रहा है कि मुमताज़ जो है वो हंस रही हैं। और आगे देखिए, मैं उन लहरों पर भेजूंगी जीवन के हज़ारों ख्वाब अभी, या आंसू या नाजुक कलियाँ या चांदनी या महताब अभी। आशाएं फना होकर भी जहाँ कुछ अमृत रस बहाती हैं, जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं। यहाँ पर ये बात एक औरत के द्वारा कही गई है कि ये जो जमुना की लहरें उठी हैं, इनका शुरुआत हुआ है, तो इनका अंत भी, मतलब इन इनको कहीं अपनी मंजिल तो मिलेगी, किसी ना किसी समुद्र में तो जाकर वो मिलेंगी। जमुना की लहरें उठी हैं तो उनका अंत तो होगा, महासागरों में जाकर वो गिरेंगी, यानी कि उनकी मंजिल तो मिलेगी, लहरों को तो अपनी मंजिल मिलेगी। तो मैं क्या करती हूँ, मेरा ज़िंदगी में जितना भी ख्वाब है मैं इन लहरों को सौंप दे रही हूँ, ताकि इन जब लहरों को मंजिल मिल जाए तो मुझे भी अपनी मंजिल मिल जाए, ठीक। और ये लहरों को देखिए, लहरों को पता नहीं है कि मेरी मंजिल कब मिलेगी, उनके पास कोई आशा नहीं है, आशा फना हो गया, इनकी ख़त्म हो गया, लेकिन आशा आशा फना होकर भी ये जो लहरें हैं वो चलती रहती हैं अपनी मंजिल की तलाश में, आगे बढ़ती ही रहती है, बढ़ती ही रहती हैं, ठीक है, और अमृत रस बहाती हैं, ठीक। और जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। I think आप लोग को समझ में आया होगा, उतना टफ नहीं था, आप लोग ये खुद से भी समझ सकते थे। तो ये होता है आप लोग का चैप्टर नंबर 38 कंप्लीट और पूरा दरख्शा का बुक कंप्लीट, ठीक। तो कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।